हेलो स्टूडेंट, कैसे हो सभी? I hope सब ठीक ठाक होंगे। अपने आने वाले एग्जाम की तैयारी को ज़बरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। पिछले काफ़ी दिनों से हमारी क्लासें नहीं हो रही थी, उसका कुछ रीजन था। आज से हमारी क्लासें कंटिन्यू होगी और आज की क्लास के अंदर हम आपको इंडिया जीके के Previous year question की क्लास होगी और सारे के सारे क्वेश्चन आपको पार्ट टू के अंदर कवर करवा दिए जाएंगे। प्राचीन इतिहास से जितने भी एचएससी के द्वारा क्वेश्चन पूछे गए हैं सभी को हम इस क्लास के अंदर कवर करने की कोशिश करेंगे। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को ऑन पर क्लिक कर लो ताकि आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। भी आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, अभी कनिष्क अनुसरण करते थे, अपने राइट आंसर कमेंट बॉक्स के अंदर करना। कनिष्क अनुसरण करते थे, राइट आंसर हो जाएगा बौद्ध धर्म का भी। ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहीं से रिलेटेड एग्जाम के अंदर एक दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बन सकता है, जैसे कि एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ जाए श्रीनगर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? कनिष्क के द्वारा श्रीनगर की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अभी, नेक्स्ट क्वेश्चन है अभी इसके अंदर बताना भी सही क्रम के अंदर बताना भी। इन चार ऑप्शन को ध्यान से देख लीजिए और इनको सही क्रम के अनुसार बताना। जैसे कि अगर हम बात करें कि पुष्यमित्र शुंग की अगर बात करें तो इनका शासनकाल हो जाएगा अभी एक सौ पचासी बीसी से लेकर एक सौ उनचास बीसी तक। एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आया होगा शुंग वंश का संस्थापक कौन था, तो पुष्यमित्र शुंग हो जाएंगे भी शुंग वंश के संस्थापक। उसके बाद आते हैं भी पुलकेशिन द्वितीय, यानी कि ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल हमारे यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। पुलकेशिन द्वितीय की अगर बात करें, एग्जाम के अंदर क्वेश्चन देखा होगा चालुक्य वंश का शासक कौन था, तो पुलकेशिन द्वितीय जिनका शासन था अभी छह सौ बयालीस एडी तक। शंकराचार्य की अगर बात करें, ये एक महान दार्शनिक थे, ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल हमारा करेक्ट हो जाएगा। और चंद्र बरदाई की अगर हम बात करें तो एग्जाम के अंदर क्वेश्चन देखा होगा पृथ्वीराज रासो के रचयिता कौन थे, चंद्र बरदाई भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री, जूनागढ़ अभिलेख है किस शासक ने जारी करवाया था? अभी जूनागढ़ अभिलेख किस शासक के द्वारा जारी करवाया गया था? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी रुद्र दमन के द्वारा। यहीं से रिलेटेड एक दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बनेंगे, उनके ऊपर भी डिस्कस करेंगे। जैसे कि जूनागढ़ अभिलेख को तो बता दिया अभी आपको रुद्र दमन के द्वारा जारी करवाया गया था और ये संस्कृत भाषा का प्रथम अभिलेख था। एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ जाए संस्कृत भाषा का प्रथम अभिलेख कौन सा था, तो जूनागढ़ अभिलेख। इसके अंदर रुद्र दमन के द्वारा ही सुदर्शन झील के पुनर्निर्माण की बात की गई है। अभी सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? रुद्र दमन के द्वारा भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, किसने चंद्रगुप्त मौर्य को मगध का शासक बनने के लिए मार्गदर्शन किया था? अभी किसने चंद्रगुप्त मौर्य को मगध का शासक बनने के लिए मार्गदर्शन किया था? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी कौटिल्य के द्वारा। अगर कौटिल्य की अगर हम बात करें तो इनका दूसरा नाम हो जाएगा अभी चाणक्य, इनको विष्णुगुप्त के नाम से भी जाना जाता है। एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ जाए तो चाणक्य के द्वारा कुछ इंपॉर्टेंट पुस्तकें हैं वो पूछ ली जाती है। जैसे कि एग्जाम के अंदर आपने क्वेश्चन देखा होगा अर्थशास्त्र की रचना किसके द्वारा की गई थी, कौटिल्य के द्वारा या चाणक्य के द्वारा? चाणक्य को अगर हम बात करें तो इनको भारत का मैकियावेली भी कहा जाता है। अभी एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ जाए भारत का मैकियावली किसको कहा जाता है? तो चाणक्य को भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव, ग्रीक राजदूत मैगस्थनीज ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? मैगस्थनीज के द्वारा अगर पुस्तक की अगर हम बात करें तो इंडिका नामक पुस्तक लिखी गई थी भी। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मैगस्थनीज के द्वारा इंडिका नामक पुस्तक लिखी गई थी और यहीं से रिलेटेड एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ जाए, ये सेल्यूकस निकेटर के राजदूत के रूप में चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार के अंदर आया था भी। इनके द्वारा इस पुस्तक के अंदर भारत के जीवन का वर्णन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अभी क्वेश्चन नंबर सिक्स, अशोक स्तंभ की लिपि क्या है? अभी अशोक स्तंभ की लिपि क्या है? Question number six right answer हो जाएगा अभी बर्मी लिपि। बहुत बार एग्जाम के अंदर क्वेश्चन देखने को मिला है और इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन होंगे सारे के सारे हम डिस्कस करेंगे। अशोक स्तंभ की लिपि होगी बर्मी लिपि। अगर हम बात करें ये दिल्ली के टोपरा स्तंभ अभिलेख से लिया गया अभी अशोक स्तंभ दिल्ली के टोपरा स्तंभ अभिलेख से लिया गया है। और अगर इसका मूल स्थान की बात करें तो हरियाणा के अंबाला का टोपरा गांव है अभी हरियाणा के अंबाला का टोपरा गांव है। फिरोज शाह तुगलक के द्वारा इस स्तंभ को दिल्ली के अंदर स्थानांतरित करवाया गया था। अभी एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ जाए तो आप राइट आंसर कर देना। अभी फिरोज शाह तुगलक के द्वारा इस स्तंभ को दिल्ली के अंदर स्थानांतरित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, कौटिल्य के लिए गांव की खालिस्तान कितने गांव की जनसंख्या वाला एक मानवीय व्यवस्था है भी? तो राइट आंसर हो जाता है हमारा ऑप्शन नंबर वन, सौ से पाँच सौ की जनसंख्या वाला एक मानवीय व्यवस्था है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अभी क्वेश्चन नंबर एट, चंद्रगुप्त मौर्य खालिस्तान था। अभी चंद्रगुप्त मौर्य कौन था? तो अशोक का दादा। ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल हमारे यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। HSSC haryana panchayat ऑफिसर 2017 के अंदर जो द्वितीय पाली की परीक्षा हुई थी उसके अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, सम्राट अशोक खालिस्तान राजकुल से थे भी। किस राजकुल से थे सम्राट अशोक की अगर हम बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा अभी मौर्य वंश से। ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर इनके शासनकाल की अगर हम बात करें तो दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व से लेकर दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व तक था अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन भी। क्वेश्चन नंबर टेन दे रखा है, सम्राट अशोक की राजधानी का नाम बताइए भी। सम्राट अशोक के साम्राज्य की राजधानी कौन सी थी? सम्राट अशोक के साम्राज्य की राजधानी, राइट आंसर हो जाएगा अभी पाटलिपुत्र। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अशोक की सबसे प्रसिद्ध विजय की अगर हम बात करें तो कलिंग विजय हो जाएगा अभी। एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ जाए अशोक की सबसे प्रसिद्ध विजय पूछ ले तो कलिंग का युद्ध हो जाएगा अभी। इनकी राजकीय राजधानी या साम्राज्य राजधानी तो हो जाएगी पाटलिपुत्र। अगर हम बात करें इनकी क्षेत्रीय राजधानी पूछ ले तो क्षेत्रीय राजधानी हो जाएगी भी उज्जैन। क्षेत्रीय राजधानी हो जाएगी इनकी उज्जैन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अभी क्वेश्चन नंबर इलेवन, अर्थशास्त्र की रचना किसके द्वारा की गई थी? अर्थशास्त्र की रचना किसके द्वारा की गई थी?
चाणक्य के द्वारा या कौटिल्य के द्वारा या विष्णुगुप्त, एक ही चीज है अभी। अर्थशास्त्र की रचना चाणक्य के द्वारा की गई थी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर अर्थशास्त्र की बात करें तो ये एक संस्कृत का ग्रंथ है अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, प्रारंभिक तमिल साहित्य के अनुसार गांव में रहने वाले बड़े भूभाग मालिकों को भी, बड़े भूभाग मालिकों को क्या कहा जाता था? तो राइट आंसर हो जाएगा अभी वेलवर, ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी। वेलालर के रूप में जाना जाता है बड़े भूभाग वालों को। अगर उजवर की अगर हम बात करें तो उजवर वो हो जाएंगे भी जो साधारण हल चलाने वाले हैं, जो साधारण हल चलाने वाले हैं उनको उजवर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भी क्वेश्चन नंबर थर्टीन, किसने अहोल की वास्तुकला को भारतीय मंदिर वास्तुकला का उद्गम स्थल कहा है? किसके द्वारा अहोल की वास्तुकला को भारतीय मंदिर की वास्तुकला का उद्गम स्थल कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा अभी थर्टीन का option number Percy Brown, option number three बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर अहोल मंदिरों की अगर हम बात करें तो इनका निर्माण होता है भी सातवीं सदी के दौरान, सातवीं सदी के दौरान निर्माण होता है। एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ जाए किसके द्वारा करवाया गया था, तो चालुक्य वंश के शासकों के द्वारा भी, चालुक्य वंश के शासकों के द्वारा करवाया गया था। इस मंदिर की वास्तुकला की अगर बात करें तो मुख्य रूप से द्रविड़ है भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए टाइप फोर का भी। इस क्लास के अंदर सारे के सारे Previous year question एक ही क्लास के अंदर आपको कवर करवा देंगे। इंडिया जीके के प्राचीन इतिहास से जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। चीनी यात्री एनसांग के द्वारा लिखी गई पुस्तक के अंदर haryana के किस नगर की गरिमा और शक्ति की चर्चा की गई है? अगर haryana की अगर बात करें तो haryana का थानेसर भी ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर थानेसर की स्थिति की अगर बात करें तो haryana के कुरुक्षेत्र जिले के अंदर है। यहीं से रिलेटेड एक दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बनेंगे, जैसे कि चीनी यात्री एनसांग की अगर बात करें एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ जाता है तो कौन सी शताब्दी के अंदर आए थे? छठी सातवीं शताब्दी के अंदर। किसके शासनकाल के अंदर आए ये पूछ ले तो राजा हर्षवर्धन के शासनकाल के अंदर आए थे। अगर इनकी पुस्तक पूछ ले तो सीयू की इनकी पुस्तक थी, हर्ष की राजधानी पूछ ले तो थानेसर भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर टू, हर्षवर्धन को किसने पराजित किया था? अभी very very important question, Harshvardhan को किसके द्वारा पराजित किया गया था? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी पुलकेशिन द्वितीय के द्वारा। एग्जाम के अंदर यह भी क्वेश्चन देखने को मिला है किस नदी के तट पर, किस नदी के किनारे पर पराजित किया था, तो नर्मदा नदी के किनारे पर भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, प्रदेश का थानेसर नामक नगर किस प्रसिद्ध राजा की राजधानी था? प्रदेश का थानेसर नामक नगर की अगर बात करें, ये सारे के सारे क्वेश्चन एचएससी के द्वारा पूछे गए क्वेश्चन है भी। प्रदेश का थानेसर नगर की अगर बात करें राजा हर्षवर्धन, ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल हमारा करेक्ट हो जाएगा अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अभी क्वेश्चन नंबर फोर, सुप्रसिद्ध संस्कृत नाटक अभिज्ञान शाकुंतलम किसके द्वारा लिखा गया? Very very important question, Abhijnana Shakuntalam की अगर बात करें कालिदास के द्वारा, कालिदास के द्वारा बहुत सी रचनाएं की गई थी। जैसे कि उदाहरण के तौर पर बात करें, अगर एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ जाए मेघदूतम पूछ ले, कुमार संभवम पूछ ले, ऋतु संहार पूछ ले, विक्रमोर्वशीयम पूछ ले, ये सारे के सारे रघुवंशम, सारे की सारी जो रचनाएं हैं कालिदास के द्वारा लिखी, ये एक संस्कृत भाषा के महान कवि थे भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, बाणभट्ट किस राजा के मित्र व राजकवि थे? बाणभट्ट किस राजा के मित्र व राजकवि थे? क्वेश्चन नंबर फाइव, तो राइट आंसर हो जाता है हर्षवर्धन के भी। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है भी रत्नावली किसकी प्रसिद्ध रचना है? एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन आया है भी रत्नावली किसकी प्रसिद्ध रचना है, तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभी राजा हर्षवर्धन के द्वारा लिखी गई नाटक, एक तो था प्रियदर्शिका, एक रत्नावली, एक था भी नागानंद, इनकी रचना राजा हर्षवर्धन के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, चीनी यात्री एनसांग किस सम्राट के शासनकाल के अंदर हरियाणा आया था? भी चीनी यात्री एनसांग किस सम्राट के शासनकाल के अंदर हरियाणा आया था? तो राइट आंसर हो जाता है हमारा ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट, राजा हर्षवर्धन के द्वारा। यहीं से रिलेटेड एग्जाम के अंदर दो तीन की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे, जैसे कि अगर बात करें चीनी यात्री एनसांग की अगर बात करें तो छह सौ उनतीस ईस्वी के अंदर हर्षवर्धन के शासनकाल के अंदर भारत आया था। ईस्वी भी पूछ ली जाती है अभी छह सौ उनतीस ईस्वी के अंदर भारत आया था और 635 से लेकर 644 तक एनसांग थानेसर के अंदर ही रहा था भी, और इनकी पुस्तक थी सी यू की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्वेश्चन नंबर एट फिर से रिपीट हो गया है, ये द्वितीय पाली के अंदर पूछा गया था, वो प्रथम पाली के अंदर पूछा गया था। रत्नावली किसकी रचना है? तो राजा हर्षवर्धन की। गीत गोविंद के रचयिता पूछ ले तो जयदेव हो जाएंगे भी, गीत गोविंद के रचयिता हो जाएंगे भी जयदेव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख के अंदर किसकी उपलब्धियां दर्ज की गई हैं? इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख के अंदर किसकी उपलब्धियां दर्ज की गई हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी समुद्र गुप्त की। यहीं से रिलेटेड एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ जाए इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख के अंदर इसकी रचना पूछ ले तो इनके एक दरबारी कवि थे भी हरिसेन, इनके द्वारा ही इनकी रचना की गई थी। किस शैली के अंदर की गई थी? चंपू शैली के अंदर की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, कवि बाणभट्ट ने अपने सम्राट हर्ष का जीवन चरित्र किस अपने ग्रंथ के अंदर लिखा था? राइट आंसर हो जाएगा हर्ष चरित के अंदर भी। ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल हमारा करेक्ट हो जाएगा। जो रत्नावली, नागानंद, हर्षचरित है, ये सारी की सारी राजा हर्षवर्धन की नाटक है भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, कवि बाणभट्ट ने सम्राट हर्ष का जीवन चरित्र, फिर से रिपीट क्वेश्चन, राइट आंसर हो जाता है हर्ष चरित के अंदर। ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। रत्नावली फिर से रिपीट हो गया, राजा हर्षवर्धन की रचना भी, राजा हर्षवर्धन की रचना रत्नावली। सूरदास की अगर बात करें तो सूरसागर भी, सूरसागर किसके द्वारा लिखा गया है? सूरदास के द्वारा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, असव घोष जो राजा खालिस्तान के दरबार के अंदर रहता था उसने बुद्ध चरित्र लिखी थी। यानी पूछ लिया अश्वघोष था वो किस राजा के दरबार में रहता था, तो राजा कनिष्क के भी। ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा भी। अश्वघोष सम्राट कनिष्क के राजगुरु और राजकवि भी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है भी क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, रघुवंशम और कुमार संभवम ये सारी की सारी जो कृतियां पिछले Previous year question के अंदर भी आपको करवाया था। कालिदास के द्वारा बहुत से रचनाएं की गई थी, मेघदूत, कुमार संभवम, ऋतु संहार, रघुवंशम सारी की सारी कालिदास के द्वारा लिखे गए नाटक या रचयिता हैं भी। कौन सा शहर हर्षवर्धन की राजधानी था? कौन सा शहर था राजा हर्षवर्धन की राजधानी? हो जाएगा भी थानेसर। थानेसर की स्थिति कहां पर हो जाएगी? haryana के कुरुक्षेत्र जिले के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, बाणभट्ट इनमें से किस राजा के दरबार के अंदर कवि थे? भी बाणभट्ट निम्नलिखित में से किस राजा के दरबार के अंदर कवि थे? हर्षवर्धन के अंदर। ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे भी बाणभट्ट। हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे बाणभट्ट। इनके दो प्रमुख ग्रंथ थे, एक तो था हर्षचरितम, दूसरा था कादम्बरी भी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं अभी क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, राजा हर्षवर्धन किसके पुत्र थे? Very very most important question, बहुत बार एग्जाम के अंदर क्वेश्चन देखने को मिला है। राजा हर्षवर्धन की अगर बात करें प्रभाकर वर्धन के भी, ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। प्रभाकर वर्धन की तीन संतानें थी, एक राज्यवर्धन, एक राज्यश्री और एक हर्षवर्धन। हर्षवर्धन की माता का नाम अगर पूछ ले तो यशोमती हो जाएगा। हर्ष की अगर बात करें तो पुष्यभूति वंश का सबसे महान शासक कौन था? हर्षवर्धन भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर एटीन, कौन सा शहर हर्षवर्धन की राजधानी था? बहुत बार रिपीट हो चुके हैं भी क्वेश्चन, थानेसर राइट आंसर हो जाएगा। हर्षचरित किसके द्वारा लिखी गई थी? अभी थोड़ी देर पहले ही करवाया था। हर्षचरित लिखी गई थी बाणभट्ट के द्वारा। ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एनसांग कौन था? तो एनसांग एक चीनी यात्री था भी। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल हमारे यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा भी। एचएससी ग्रुप डी के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था भी। इस बार भी एग्जाम के अंदर रिपीट क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे भी। एनसांग खालिस्तान के शासनकाल के अंदर भारत आया था, हर्षवर्धन के समय शासनकाल के अंदर भारत आया था अभी। हर्षवर्धन के शासनकाल के दौरान एनसांग भारत आया था अभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू भी, राजा हर्षवर्धन ने एक प्रसिद्ध नाटक लिखा था, नागानंद लिखा था अभी। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नागानंद लिखा गया था राजा हर्षवर्धन के द्वारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, प्रयाग स्तंभ शिलालेख निम्नलिखित में से किस विद्वान के द्वारा रचित है? अभी प्रयाग स्तंभ शिलालेख किस विद्वान के द्वारा रचित है? और लास्ट के अंदर आपको कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करना है क्लास कैसी लगी थी, इस क्लास से आपको कितनी हेल्प मिल रही है और आपके कितने क्वेश्चन ठीक हुए थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री तो हमारा राइट आंसर हो जाता है अभी। ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी, हरिसेन। ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी। समुद्र गुप्त के दरबारी कवि और मंत्री माने जाते हैं अभी हरिसेन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए question number twenty four. Question number twenty four के अंदर दे दिया अभी हर्षचरित के द्वारा लिखा गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सारे के सारे क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, इस बार भी रिपीट हो सकते हैं। हर्षचरित की अगर बात करें तो बाणभट्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल हमारे यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, चीनी यात्री एनसांग ने थानेसर की यात्रा खालिस्तान के शासनकाल के दौरान की थी। चीनी यात्री एनसांग ने थानेसर की यात्रा किसके शासनकाल के दौरान की थी? हैन हर्षवर्धन भी। ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल हमारा करेक्ट हो जाएगा। ग्राम सचिव 2021 के अंदर जो प्रथम पाली के अंदर परीक्षा हुई थी, जो एग्जाम पोस्टपोन्ड हुआ था, उसके अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, कौन सी बाण भट्ट की रचना है? कौन बाण भट्ट की रचना है? तो बाण भट्ट की रचना की अगर बात करें, राइट आंसर हो जाता है हमारा ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल करेक्ट, हर्षचरित। बाकी अगर सूरसागर की बात करें तो सूरदास के द्वारा लिखी गई थी सूरसागर। गीत रामायण की अगर बात करें तो जीडी मंडगुलकर के द्वारा लिखा गया था। अगर भगवत गीता की अगर बात करें महर्षि वेद व्यास के द्वारा लिखा गया था। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, निम्नलिखित के अंदर बताना है भी कौन सी राजा हर्षवर्धन की रचना नहीं है। राजा हर्षवर्धन की रचना नहीं है तो आ जाएगा भी कादम्बरी। तो कादम्बरी किसकी रचना हो जाएगी? बाण भट्ट की भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 28, निम्नलिखित में से बताना है भी किस गुप्त शासक को कविराज की उपाधि मिली है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कविराज की उपाधि किसको मिली है? समुद्र गुप्त को भी। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल हमारे यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब टाइप फाइव के अंदर बात करते हैं भी, सारे क्वेश्चन हम कवर कर लेंगे इस क्लास के अंदर। HSSC Previous year के अंदर प्राचीन भारत के इतिहास से जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं सभी क्वेश्चन पार्ट टू के अंदर कंप्लीट कर लेंगे भी। खजुराहो में मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था? भी खजुराहो में मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था? राइट आंसर हो जाएगा अभी चंदेल वंश के राजाओं के द्वारा करवाया गया था अभी खजुराहो के मंदिरों का निर्माण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अभी क्वेश्चन नंबर टू, दक्षिण भारत के अंदर चोल राजवंश का संस्थापक किसे माना जाता है या कौन था? अभी दक्षिण भारत के अंदर चोल राजवंश का संस्थापक कौन था? तो राइट आंसर हो जाएगा अभी ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कोई नहीं तो कौन होगा अभी? विजयालय। चोल साम्राज्य की अगर बात करें तो नौवीं शताब्दी के अंदर भी, नौवीं शताब्दी के अंदर चोल साम्राज्य का उदय होता है और इस साम्राज्य की स्थापना की अगर बात करें तो विजयालय के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, वह मुस्लिम शासक जिसने 1000 से लेकर 1026 तक भी भारत के अंदर टोटल 17 बार आक्रमण किए थे, कौन था? महमूद गजनवी। ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसने भारत के ऊपर 17 बार आक्रमण किए थे भी। 1025 और 26 इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि सोमनाथ मंदिर के ऊपर आक्रमण किया था। अगर सोमनाथ मंदिर की अगर बात करें तो गुजरात के अंदर स्थित है अभी। 1027 के अंदर आक्रमण किया था अभी। जाटों को दंडित करने का इनका उद्देश्य था 1027 ईस्वी के अंदर। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए भी, चालुक्य का राजधानी शहर कौन सा था? चालुक्य का राजधानी शहर कौन सा था? राइट आंसर हो जाता है बादामी भी। ऑप्शन नंबर वन टू बिल्कुल हमारा करेक्ट हो जाएगा। चालुक्य का राजधानी शहर बादामी था अभी। पुलकेशिन द्वितीय की अगर हम बात करें तो चालुक्य वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक माना जाता है अभी। पुलकेशिन द्वितीय चालुक्य वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक माना जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, राजा पुलकेशिन द्वितीय के द्वारा जिसने हर्षवर्धन को भी हराया था किस राजवंश से था अभी? किस राजवंश से था? तो पुलकेशिन द्वितीय थोड़ी देर पहले ही आपको पिछले क्वेश्चन में करवाया था अभी। चालुक्य वंश का सबसे महान शासक माना जाता है पुलकेशिन द्वितीय को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, जब गजनवियों ने भारत के उत्तर पश्चिम पर हमला किया था उस समय हरियाणा पर किसका शासन था अभी? उत्तर पश्चिम के अंदर जब गजनवियों ने भारत पर आक्रमण किया था तो उस समय हरियाणा था, तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी तोमर वंश का। दिल्ली तोमर वंश के सम्राट के नियंत्रण के अधीन था अभी। एक हजार चौदह के अंदर महमूद गजनवी ने थानेसर के अंदर आक्रमण किया था और साथ के अंदर हांसी पर भी हमला किया था अभी, और इसने बड़े पैमाने के अंदर हिंदू मंदिरों का नष्ट कर दिया था और एक हजार पच्चीस के अंदर भी सोमनाथ का मंदिर भी लूटा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से बताना है अभी कौन सी पूर्व चालुक्य वंश की राजधानी थी? कौन सी पूर्व चालुक्य वंश की राजधानी थी? बादामी भी थोड़ी देर पहले ही करवाया था, बादामी ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल हमारा करेक्ट हो जाएगा। इस क्लास की पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है, या फिर टेलीग्राम पर जाकर आप Crack Exam Purvi सर्च कर सकते हो, वहां पर भी आपको पूरी की पूरी पीडीएफ फाइल देखने को मिल जाएगी। एलिफेंटा गुफा मंदिरों का नामकरण किसके समय हुआ था अभी? एलिफेंटा गुफा मंदिरों का नामकरण की अगर बात करें राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी राष्ट्रकूटों के द्वारा। एलिफेंटा की गुफाओं की अगर स्थिति पूछ ली जाती है एग्जाम के अंदर कई बार तो महाराष्ट्र के अंदर इनकी स्थिति हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, मोहम्मद बिन कासिम ने भारत पर कब आक्रमण किया था? मोहम्मद बिन कासिम ने भारत के ऊपर आक्रमण की अगर बात करें तो सात सौ बारह ईसा पूर्व के अंदर भी सात सौ बारह ईसा पूर्व के अंदर आक्रमण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है अभी क्वेश्चन नंबर टेन, पुलकेशिन द्वितीय ने किस युद्ध में मंगलेश का वध किया था? अभी किस युद्ध के अंदर मंगलेश का वध किया था पुलकेशिन द्वितीय के द्वारा? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी एल वतु सी बिंगे युद्ध के अंदर मंगलेश का वध किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है अभी टाइप सिक्स कवर कर रहे हैं अभी, निम्नलिखित में से बताना है अभी किन अभिलेखों के लिए एक पद ताम्र पत्र प्रयुक्त किया गया था? अभी निम्नलिखित में से किन अभिलेखों के लिए पद ताम्र प्रयुक्त किया गया था? कॉपर प्लेट भी ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल हमारे यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन आपने देखा होगा, भारत के मूल निवासी थे, भारत के मूल निवासी थे, राइट आंसर हो जाएगा अभी द्रविड़, ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। द्रविड़ का संबंध की अगर बात करें दक्षिण एशियाई से था अभी। द्रविड़ भाषाओं की अगर बात करें तो इसके अंदर आ जाती है भाषाएं भी, तमिल हो गया, तेलुगु हो गया, कन्नड़ हो गया, मलयालम, ये प्रमुख भाषाएं हैं। अगर भाषाई क्षेत्र की अगर बात करें तो दक्षिण भारत हो गया और साथ के अंदर श्रीलंका।
नेक्स्ट क्वेश्चन है अभी क्वेश्चन नंबर थ्री, किसने यह परिभाषा दी थी इतिहास सबसे पुरानी कला है और विज्ञान बनने के लिए सबसे कम उम्र का आकाशीय है, किसके द्वारा दिया गया था? तो जेबी बरी के द्वारा भी। ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल हमारा करेक्ट हो जाएगा। इस क्लास की पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। आज की क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट जरूर करना, और आज से आपको रेगुलर क्लासें मिलती रहेगी। भी कुछ प्रॉब्लम हो गई थी जिसके कारण आपको यूट्यूब पर क्लास नहीं दे पाए थे, उसके लिए बहुत ही ज़्यादा सॉरी। क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स के अंदर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। आपसे यही उम्मीद है क्लास को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर क्लिक कर लो, ताकि जैसे ही आपको नेक्स्ट वीडियो आए सबसे पहले नोटिफिकेशन के द्वारा मिल सके। इससे पहले आपको बहुत सारे haryana gk के भी व्याख्या सहित क्लास कवर करवाई है, haryana cet की टेस्ट सीरीज भी आपको कंप्लीट कवर करवाई है भी। अगर वो नहीं देखी तो सारी की प्लेलिस्ट बना के आपको दे रखी है। और बहुत सारे स्टूडेंट के डाउट थे मैथ और रीजनिंग के बारे में, मैथ और रीजनिंग की प्लेलिस्ट है भैया अलग से बना के दे रखी है, एक बार उनको भी जाकर चेक कर लीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर।